हेलो दोस्तों, अगर आप बैंक ऑफ इंडिया की कस्टमर हो तो आपके पास भी इस तरीके का एसएमएस आया होगा और आप भी देखे होंगे और एक मिनट के लिए आप भी चिंता में पड़ चुके होंगे कि भैया बैंक ऑफ इंडिया वाले हमारी कौन सी ऐसी सर्विसेज बंद कर दी है। और इस मैसेज में साफ साफ लिखा है मेरे भाई कि आपकी जो एपीएस की सेवा है ये डिसेबल कर दी गई है। अगर आप इसे इनेबल करना चाहते हैं तो आपको बैंक ब्रांच पे जाना होगा, बीसी पॉइंट पे जाना होगा, एसएमएस थ्रू या फिर मोबाइल बैंकिंग के थ्रू आपको इसे इनेबल करना होगा। तो मेरे भाई जिन जिन लोगों के पास ये मैसेज आया उनके लिए मैं इसकी फायदा बता देता हूँ। वैसे यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो देखने को मिल जाएगा, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इसे एक्टिवेट कैसे करनी है, यानी कि इनेबल कैसे करनी है। तो मेरे भाई मैं आपको बता दूं जो मैसेज आया आपके फायदे के लिए आया। अब मैं इसकी प्रॉफिट बता हूँ कि आखिरकार बैंक ऑफ इंडिया वाले ने ये मैसेज हर एक कस्टमर के पास क्यों छोड़ा और किन किन कस्टमरों के पास ऐसा मैसेज छोड़ा है। मेरे भाई वीडियो शुरू करने से पहले आप मुझसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके मन में कोई सवाल चल रहा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे हमारा मिल जाएगा Instagram का लिंक, वहां से जाकर के डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो। सो गाइस टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरे भाई आपके मोबाइल पे ये मैसेज आया तो आपको घबरानी बिल्कुल नहीं है और आप चाहें तो खुद से भी एक्टिवेट कर सकते हैं या फिर बीसी पॉइंट या फिर बैंक ब्रांच में विजिट करके भी आप इसे एनेबल कर सकते हैं, इसमें कोई भी बड़ी चीज नहीं है। तो मेरे भाई ये जो मैसेज आया है साफ साफ लिखा है कि आपकी एपीएस की जो सेवा है ये डिसेबल कर दी गई। अब ये एपीएस होती क्या है? तो मेरे भाई एपीएस का मतलब होता है आधार इनबिल्ट पेमेंट सिस्टम, यानी कि आप जो फिंगरप्रिंट लगा करके अपनी अंगूठा लगा करके जो पैसा निकालते हैं, बेसिकली ये सेवा आपके बैंक ऑफ इंडिया पे बंद कर दी गई है। ऐसा इसलिए मेरे भाई कि अगर आप पैसा आधार से निकालते हो, अपनी अंगूठा लगा करके निकालते हो और आप बहुत दिनों से लाइक तीन महीने छह महीने से आप यूज नहीं कर रहे हो तो बैंक वालों को ऐसा लग रहा है कि आधार की सर्विसेज का ये फायदा नहीं उठा रहा है, तो आपके प्राइवेसी को देखते हुए ये आधार की जो सिस्टम वाली पेमेंट है ये बिल्कुल डिसेबल कर दी गई है। इसमें आपको कोई भी टेंशन नहीं लेनी, इससे आपके बैंक पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला और आप जब चाहें इसे इनेबल भी करा सकते हैं। तो मेरे भाई इसमें आपको कोई भी टेंशन नहीं लेनी है। देखो यार, अगर आप कोई भी सर्विस का यूज नहीं करते तो बैंक वालों को लगता है कि इसकी फ्रॉड ट्रांजेक्शन ना हो जाए, इसके लिए उन लोगों के द्वारा जानबूझ करके ये सेवाएं बंद कर दी जाती। तो अगर आप एटीएम यूजर भी हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यूपीआई से आप ट्रांजेक्शन करते हैं तो बेझिझक कर लीजिए, लेकिन आप एटीएम का भी यूज कीजिए। तीन महीने छह महीने में कभी ना कभी अपनी एटीएम का यूज कीजिए। अगर आप एटीएम का यूज नहीं करते हो तो मेरे भाई मैं आपको बता देता हूँ एटीएम की जो सेवा ये भी बंद हो जाएगी, जिसके बाद आप एटीएम का कभी भी यूज नहीं कर पाओ, फिर से आपको अप्लाई करनी पड़ेगी। तो बीच बीच में आप जो भी सेवा ले रहे हो बैंक से, बीच बीच में आप उसे ट्राई कीजिए, तीन महीने छह महीने में यूज कीजिए ताकि आपको कोई भी सेवा बंद ना हो। आई होप ये वीडियो से आपको अच्छी खासी नॉलेज मिल गई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों मिलते हैं जल्द अगले वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखना। जय हिंद।